Hello everyone, welcome back to my channel NK education. C U T U G two thousand twenty four जिसका सोमवार से ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो गई है, आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसमें नेशनल टेस्टिंग एजेंसी स्नातक दाखिले की C U T U G two thousand twenty four की ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया सोमवार से शुरू कर दी गई है। इसमें कुछ ब, इस बार बदलाव किए गए हैं। वो कौन कौन से बदलाव किए गए हैं? एक तो सी यू ई टी में इसे हाइब्रिड मोड पे किया जाएगा और जिसकी दस विषय होते थे परीक्षा में, उसकी जगह छः विषय चुनने का मौका दिया जाएगा। यानी इस बार परीक्षा में दस की बजाय छः सब्जेक्ट ही आप चुन सकेंगे। और जो ये प्रक्रिया सी यू टी में पहले एक महीने तक चलती थी, अब वह पंद्रह दिन ही चलेगी। यह इसलिए किया गया है क्योंकि एक महीने तक बच्चे के और स्टूडेंट के ऊपर एक प्रेशर रहता था, उसे देखते हुए इसको पंद्रह दिन किया गया है। पंद्रह दिनों में ही सारी प्रक्रिया पूर्ण कर ली जाएगी। ट्वेल्थ के एग्ज़ाम चले हुए हैं, कुछ दिन में वो पूरे हो जाएँगे। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं और वो सोच रहे हो कि नहीं ये तो एक महीना चलती है, हम आराम से कर लेंगे, तो आपको बता दें ये सिर्फ पंद्रह दिन चलेगा। कहीं फिर बाद में आप ये ना सोचें, क्योंकि ये रहता ही है हमें, क्योंकि हर छोटी सी चीज़ से कई बार हम अपडेट नहीं हो पाते हैं। तो ये केवल पंद्रह दिन के लिए है और पंद्रह दिन के बाद आप सी यू टी में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसलिए अगर आप अभी ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप इसका कार्य कर दें, क्योंकि ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए पोर्टल को ओपन कर दिया गया है, जिसकी वेबसाइट ये सब मैंने अभी आपको इससे पहले एक शॉर्ट वीडियो बनाया है, उसमें मैंने बताया हुआ है उसकी वेबसाइट, आप उसमें देख लें, सर्च कर लें और आप उसको भर सकते हैं। पहली बार यह परीक्षा हाइब्रिड प्रारूप में होगी। इससे ग्रामीण व दूर दराज इलाकों के छात्रों को घर के पास ही परीक्षा देने का मौका मिलेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स हो जाते हैं जिसकी वजह से उनको परीक्षा देने में कठिनाइयाँ आती हैं और दूर दराज तक आते आते उनको रहने के लिए पूरा कई बार एग्ज़ाम तक नहीं पहुंच पाते हैं। पिछली बार ऐसी बहुत अनियमितताएं देखी गई थी, जिनको देखते हुए यह सुझाव रखा गया था और अब उसको किया गया है कि इसको हाइब्रिड मोड में किया जाएगा, ताकि जो ग्रामीण या दूर दराज से स्टूडेंट्स आते हैं उनको उनके पास का ही सेंटर देकर उसको कंडक्ट कराया जा सके। जिस विषय में एक लाख से अधिक पंजीकरण रहेगा उसकी परीक्षा पेन पेपर और कम पंजीकरण वाले विषयों की परीक्षा कंप्यूटर आधारित होगी। यानी जैसे सब्जेक्ट दिए गए हैं, उस सब्जेक्ट में अगर जो भी कोई सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट में एक लाख से अधिक आवेदन हो जाते हैं, पंजीकरण हो जाते हैं, एक लाख से ऊपर पहुँच गए पंजीकरण रजिस्ट्रेशन तो वहाँ तो ऑफ़ जैसे होती थी नॉर्मल पेन पेपर वाली वही परीक्षा होगी, लेकिन अगर कम रहती है पंजीकरण की संख्या तो आपका सीबीटी होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही आपका लिया जाएगा। ये दो तरीके से रखा गया। अब जिस विषय में आपका अगर हो जाता है तो पेन पेपर वाली होगी, कम पंजीकरण रह जाता है तो आपकी कंप्यूटर बेस्ड होगी। और इस बार परीक्षा दस के बजाय छः विषय में ही होगी। यहाँ पर आप देख लें, इन्होंने साफ स्पष्ट लिखा हुआ है, इस बार परीक्षा में दस के बजाय छः विषय ही चुनने होंगे। परीक्षा प्रक्रिया पंद्रह दिन में पूरी कर ली जाएगी। दो चीज़ इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एक तो पंद्रह दिन में प्रक्रिया पूर्ण हो रही है, एक दस की बजाय आपको केवल छः विषय मिल रहे हैं, और एक होगा हाइब्रिड मोड पर। हाइब्रिड मोड पर कब किस तरीके से यह हमने आपको बता ही दिया है। एक लाख से अधिक आवेदन आने पर तो पेन कॉपी वाला होगा और बाकी एक से कम होने पर कंप्यूटर बेस्ड हो जाएगा। तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि आपको एक तो दस की बजाय छः सब छः सब्जेक्ट वाला हो गया है और एक पंद्रह दिन का है, यानी पंद्रह दिन में यह प्रक्रिया पूर्ण कर ली जाएगी। अभी तक यह एक महीने तक चलती थी। छात्रों के तनाव को दूर करने के लिए परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया गया है। अब जो परीक्षा पैटर्न में जो ये बदलाव हुआ है यह तो हमने बता दिया, उसके अलावा भी परीक्षा पैटर्न में कोई बदलाव हुआ है तो जो ये जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई नेक्स्ट अपडेट हमें मिलता है तो हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। Thank you and thanks for watching. Next update के लिए।